सबकी होती है diwali ki saaf-safai दिन में और हमारे घर में उल्टा ही है। तो हमारे घर में होती है रात को diwali ki saaf-safai, क्योंकि हम पूरे दिन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि मैं रहती हूँ घर पे अकेले और बच्चे लोग के साथ में आप diwali ki saaf-safai दिन में बिल्कुल भी नहीं कर सकते। लेकिन क्या ही कर सकते हैं, रात को ही करना पड़ता है। तो मैं और मेरे पति देव दोनों एक एक अलमीरा बांट लिए हैं कि ये आपको करना है और ये मुझे करना है। तो सबसे पहले मैं करूँगी कपड़ों की मतलब मोड़ूँगी और मेरे हस्बैंड जी क्या करेंगे कि वो अलमीरा को अच्छी तरह से साफ़ कर देंगे। और मैंने लिया था बैग, ताकि इस बार ना मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो। जब भी कपड़े ढूंढती हूँ तो मुझे बहुत प्रॉब्लम होता है, पूरा अलमीरा जो है बिखर जाता है, जिसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम होता है। तो इधर में आधा अलमीरा सेट हो गया है और ये देखिए ये हमारे जो कपड़े हैं पैक हो गए हैं, अलमारी भी ये साफ़ हो गया, बस हमें कपड़े को ही रखना बाकी है। तो ये हमने कपड़े भी रख दिए और यहाँ पे कपड़े देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ही खाली हो चुका है, हमारा काम बिल्कुल आधा हो चुका है। एंड मायरा की चल रही थोड़ी बहुत बदमाशियाँ। और अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि रात के कितने बज रहे हैं। अभी बज रहे हैं रात के ग्यारह। और उसके बाद फिर मैं अभी आपको दिखाती हूँ कि इधर का जो काम है ये तो ख़त्म हो गया। अब मैं सीधा चलती हूँ अपने रूम में, ताकि वहाँ पे भी बहुत सारे काम अभी जो बाकी हैं। हमारा तो रात को रात बहुत ही लेट हो जाता है घर के काम करके सोने में। तो ये देखिए हमारा जो यहाँ पे कपड़ा है उधर से कवर्ड में दूसरे कवर्ड में शिफ्ट कर रही हूँ, क्योंकि एक ही कवर्ड में सबके कपड़े होते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। मुझे तो प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन हाँ बच्चों लोग क्या करते हैं कि जब भी कपड़े निकालते हैं तो कपड़े बिखरा देते हैं। इसलिए मैंने फाइनली डिसाइड किया कि मैं कपड़े अपने अलग रखूँगी, उनके कपड़े सबके कपड़े अलग अलग कर दूँगी, ताकि जो भी अपने कपड़े निकाले तो ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। फाइनली हमारा सारा काम हो चुका है एंड अब मैं निकाल रही हूँ अपने ब्लैंकेट वगैरह, क्योंकि यहाँ पे ठंडी लगना शुरू हो चुकी है। तो फाइनली ये जो टी शर्ट है इसके भी अपने जगह पे रख दूँगी एंड अभी हम सब सोने वाले हैं। तो इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, तब तक के लिए bye bye and take care.
बाय बाय Bye tata. चलो हो गया।